नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है NEETSHASTRA में, जहां हम रेगुलर अपडेट दे रहे हैं आपको नीट रिलेटेड इन्फॉर्मेशन की, और आपकी तैयारी के लिए इंपॉर्टेंट वीडियोस भी हमने डाल रखे हैं जो कि NEET related important short tricks है या आपके इंपॉर्टेंट रिवीजन है, जो कि पूरे चैप्टर्स का रिवीजन 10-10 मिनट में केमिस्ट्री के बहुत सारे अच्छे वीडियोस आपके पड़े हैं और फिजिक्स के बहुत सारे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर के सॉल्यूशन है। ये सारी चीज़ें हमारे चैनल पे आपको मिलेंगी। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, प्लेलिस्ट में बना हुआ है, वहाँ जाके एक बार ज़रूर विजिट करिए। अगर आप नीट की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए मोस्ट मोस्ट यूजफुल है वो सारी चीज़ें। कम समय में ज़्यादा ज्ञान मिलेगा जो कि आपके परीक्षा के लिए यूजफुल होगा। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे, एक बहुत रिसेंट अपडेट आई है जिससे कंफर्म हो रहा है कि नीट एग्जाम भी पोस्टपोन होना ही है, और ये बहुत बड़ी अपडेट है दोस्तों। बता दूं, एग्ज़ाम रिलेटेड ही है अपडेट, आ, तो इससे हम कयास लगा सकते हैं कि नीट का एग्ज़ाम जो है वो पोस्टपोन होना ही है, जेई का एग्ज़ाम जो है पोस्टपोन होना ही है। बहुत बड़ी गुड न्यूज़ है बच्चों के लिए। Maharashtra public service commission on Wednesday MPSC, जैसे हमारे यूपीएससी जो सेंट्रल लेवल पे होता है, यूपी में आपका जो होता है यूपी पीसीएस वगैरह का जो होता है एग्ज़ाम, उन्होंने अपने एग्ज़ाम को पोस्टपोन करके न्यू डेट निकाल दिए हैं 2020 के जो एग्ज़ाम थे, ठीक है। तो उसके बारे में डिटेल बताएंगे कि कब पोस्टपोन करके किस महीने में उन्होंने कर दिया। और आपको हमने बताया ही था कि महाराष्ट्र की सिचुएशन जो है बहुत बेकार है इस समय। महाराष्ट्र की सिचुएशन बहुत ही बेकार है। महाराष्ट्र हो गया आपका, गुजरात हो गया, दिल्ली हो गया, इन सब स्टेट्स में आपको एग्ज़ाम कराना किसी भी तरह का बिल्कुल भी पॉसिबल नहीं है, क्योंकि अगर आप इन सब स्टेट्स में एग्ज़ाम कराते हैं तो रिस्क ही है, वो सिर्फ और सिर्फ गवर्नमेंट अपने ऊपर रिस्क लेके कराएगी और पेरेंट्स इसके बिल्कुल भी अगेंस्ट ही रहेंगे हमेशा। तो देखिए, इसको डिटेल में थोड़ा पढ़ के मैं आपको सुना देता हूँ। Maharashtra public service commission on Wednesday 17 जून को, कल की न्यूज़ है, new date for various MPSC examination for 2020। जिन बच्चों ने किया उनका new schedule M P S C dot G O V dot in पे हो गया है, मिल जाएगा वहाँ जाके। Will take place on September 13 2020। तो उन्होंने अपना एग्ज़ाम पोस्टपोन करके 13 सितंबर को कर दिया है। उन्होंने अपना एग्ज़ाम पोस्टपोन करके 13 सितंबर को कर दिया है दोस्तों। और स्टेट सर्विस प्रीलिम्स एग्जामिनेशन जिसको बोलते हैं एमपीएससी का, उसको कर दिया है। एग्जाम और schedule to take place on 5 April, 5 अप्रैल को ही होना था ये, जिसको पोस्टपोन किया गया था। और अगर आप सोचिए दोस्तों, ये मैं इसलिए कह रहा हूँ कि नीट का इससे रिलेशन है, पोस्ट, नीट पोस्टपोनमेंट का इससे रिलेशन इसलिए है, मैं कह रहा हूँ कि आप एक बात सोचिए, जब ये 5 अप्रैल का एग्ज़ाम पोस्टपोन हुआ था और ये आज डेट अनाउंस कर रहे हैं, तो इन्हें तो अपना एग्ज़ाम जल्दी से जल्दी ही कराना होगा। तो अगर सिचुएशन अब कंट्रोल्ड होती या पॉसिबल होता तो ये जुलाई में ये जुलाई में या अगस्त में करा लेते एग्ज़ाम को, या अगस्त में एग्ज़ाम को करा लेते हैं, पर सिचुएशन बिल्कुल अनकंट्रोल्ड है मुंबई और दिल्ली में तो बहुत ज़्यादा ही, इसलिए जुलाई अगस्त का ये नोटिफिकेशन न दे के डायरेक्ट और डायरेक्ट इन्होंने सितंबर का दिया है। मतलब सोचिए ये एक महीने अपने पास एडवांस में रख रहे हैं अपने सिक्योरिटी के लिए। तो सोचिए जब ये अपना एग्ज़ाम दे सकते हैं, इतने बड़े एग्ज़ाम्स होते हैं, ये सब आपको पता है, पीसीएस लेवल के एग्ज़ाम्स हैं, ये सब सोच रहे हैं। और स्टेट्स गवर्नमेंट का जब ये डिसीजन है, यूपीएससी भी टल चुका है, आपको पता है यूपीएससी भी टल चुका है। तो अगर ऐसे ऐसे एग्ज़ाम्स को टाला जा रहा है और उसको हमेशा जो दिया जा रहा है अगस्त के बाद की ही डेट दी जा रही है, तो इससे संभावित बिल्कुल ये है कंफर्म दोस्तों कि नीट एग्ज़ाम को भी पोस्टपोन होना है। क्योंकि जब कोई भी एग्ज़ाम आज के डेट में पोस्टपोन हो रही है, उसका डेट अगर बताया जा रहा है तो अगस्त के बाद, और नहीं तो डेट नहीं बताया जा रहा है, मतलब जुलाई में एग्ज़ाम कराना पॉसिबल नहीं है किसी भी कंडक्टिंग बॉडी के लिए। और इसके लिए दोस्तों आपको हमसे जुड़े रहना पड़ेगा ताकि हम आपको सारी इन्फॉर्मेशन तुरंत दे पाए। चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किए तो लाल वाला बटन को दबा के तुरंत सब्सक्राइब करिए और हमारे सारे प्लेटफॉर्म पे एक बार विजिट करिए आप, इंस्टाग्राम, फेसबुक, टेलीग्राम। टेलीग्राम पे खासकर आपके लिए बहुत सारा study material free of cost, Kota के सारे टॉपर्स के नोट्स हमने सारे कुछ डाल दिए हैं वहाँ पे, बिल्कुल जो हज़ारों हज़ार के मिलते हैं मटेरियल्स कोटा के, वो सब हमने फ्री ऑफ कॉस्ट वहाँ डाला है। और यूट्यूब पे तो आप चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि सारा न्यूज़ जो हर तरह के एग्जामिनेशन से रिलेटेड होता है, जो आपके नीट एग्जाम को अफेक्ट कर सकता है और जो आपके नीट तैयारी के लिए यूजफुल हो सकता है कंटेंट, वो सारा चीज़ हमारे चैनल पे है। एक बार आप प्लेलिस्ट जरूर विजिट करिए दोस्तों, आपको फिर पता चलेगा ये चैनल आपके लिए कितना यूजफुल है। फिर आप चैनल को आके ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा ताकि आपको अगले वीडियो का नोटिफिकेशन मिल जाए। फिर आपको और भी बताया कि और भी एग्जाम एमपीएससी के ही, मतलब जो होते हैं अलग-अलग लेवल के एग्जाम, उनको भी किसी को अक्टूबर में चेंज कर दिया गया है, किसी को सितंबर में कर दिया गया है दोस्तों। और इसके बाद ये भी दिया है कि किसी को नवंबर में भी कर दिया गया है। तो इस तरह से आपको एग्जाम्स कितने पोस्टपोन किए गए मुंबई और दिल्ली में, ये आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि वहाँ की कंडीशन कैसी है, एकदम वर्स्ट कंडीशन है वहाँ की, बिल्कुल पॉसिबिलिटी नहीं है वहाँ पे बिल्कुल भी जाने की, एग्ज़ाम कराने की, क्राउडिंग होने की, आपको पता ही है। तो और इसके रिगार्डिंग आपको एक और न्यूज़ पता ही है जो हमने पिछले वीडियोस में भी दिया था कि हमारे एचआरडी मिनिस्टर रमेश पोखरियाल जी बार बार जा बार बार एक चीज़ को लेकर आपको मीटिंग कर रहे हैं कि आखिर क्या एग्ज़ाम कराना होगा या नहीं होगा। ये सिर्फ और सिर्फ इसलिए हो पा रहा है क्योंकि पेरेंट्स का प्रेशर, पेरेंट्स का प्रेशर, कुछ बच्चे जो सुप्रीम कोर्ट पहुंच गए सीबीएसई के खिलाफ, और बच्चों का जो ट्विटर, बच्चों का जो ट्विटर है और हमा-, हमारे जैसे यूट्यूबर्स और हमारी कम्युनिटी के लोग जितने भी हैं, इनका जो सपोर्ट मिल रहा है और इनका जो एक, अ, आप लोगों के प्रति सद्भावना है कि आपकी हेल्थ ज़्यादा प्रायोरिटी है, और वो लोग बार-बार ट्विटर पे वर्क कर रहे हैं, जितने भी फले यूट्यूबर्स हैं उन सभी के ये सपोर्ट और उन सभी के मेहनत की वजह से हो रहा है कि एचआरडी मिनिस्ट्री बार-बार इस पर रिव्यू कर रहे हैं, चीज़ों को देख रहे हैं कि क्या एग्जाम कराना पॉसिबल है या नहीं है ऐसे कंडीशन में। अब बिल्कुल भी नहीं है, जब सारे स्टेट्स ऐसा कर रहे हैं, अपने एग्जाम्स को पोस्टपोन कर रहे हैं धीरे धीरे, तो नीट भी पोस्टपोन होना है। दोस्तों ये थी इसमें अपडेट जिससे आपको कंफर्म हो रहा है, पर आप अपनी तैयारी पूरी रखें, अपने आप को तैयार रखें। उसके लिए आप हमारा प्लेलिस्ट विजिट करिए, वहाँ पे आपके लिए बहुत सारे इंपॉर्टेंट शॉर्ट ट्रिक्स जो कि आपके बायोलॉजी के होते हैं, जो आपको याद नहीं होते, निमोनिक्स के फॉर्म में याद कराया जाता है। हमारे 10 मिनट के वीडियो में पूरे चैप्टर को रिवाइज कराते हैं, एक बार उसे जरूर विजिट करिए। चलिए दोस्तों, मिलेंगे अगले वीडियो में। All the.